Welcome to GK FACTS current में जानेंगे वीडियो के अंदर। देखिए अभी जो है अक्टूबर महीने का जो जीएसटी संग्रह है, यानी कि जीएसटी जो इकट्ठा करा गया है, ये कह सकते हैं कि जीएसटी इस बार जो हुआ है वो 1.52 लाख करोड़ रुपए रहा है। अब बात ये आती है कि ये ज़्यादा है या कम है, इससे पिछले महीने का क्या रहा था या पिछले छः महीने का क्या रहा था, उसके ऊपर बात करेंगे। अगर जीएसटी घट जाता है या बढ़ जाता है तो इससे क्या होता है, वैसे तो आपको पता होगा, लेकिन उसके बाद भी हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे। और अब ऐसा मतलब अगर 1.52 लाख करोड़ रुपए आया है तो किस कारण से आया है और किस कारण से नहीं आया है, इसको जानेंगे। तो टॉपिक आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक या फिर दो नंबर का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम पर मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो सकते हैं, हमसे जो है पीडीएफ इसकी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके इस पॉइंटों को समझते हैं। देखिए जीएसटी संग्रह 1.52 लाख करोड़ रुपए जो रहा है अक्टूबर 2022 के लिए, अगर जीएसटी का जो इस बार इकट्ठा कर, इकट्ठा हुआ है वो करीबन 1.52 लाख करोड़ रुपए था। यह जीएसटी के लॉन्च के बाद से दूसरा सबसे बड़ा संग्रह है। मतलब जब से जीएसटी लॉन्च हुआ है, जब से अगर बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा जीएसटी इस बार इस महीने में प्राप्त हुआ है। ये अच्छी बात होती है जब जीएसटी इतनी बड़ी मात्रा में आ रहा है तो यानी कि देश के जितने भी व्यापारी हैं जो भी जीएसटी के थ्रू अपना काम करते हैं वो अपना जीएसटी समय पर भर रहे हैं और जितना है उतना भर रहे हैं। ठीक है ना, अगर बात करें इससे पहले की बात करें, काफ़ी पहले की, तो ऐसा हमको देखने को नहीं मिलता था। ये काफ़ी अच्छी बात है। अगर आपके फैमिली में भी कोई ऐसा है जो जीएसटी भरता है या जीएसटी जैसा कोई काम करता है तो उनको जरूर बोलिएगा कि ये जो है इसको भरना जरूरी होता है, क्योंकि जब ये भरा जाता है तो उसी के हिसाब पर जो है देश अपना तरक्की करता है। ठीक है ना, अक्टूबर माह के दौरान अगर बात करेंगे तो केंद्रीय जीएसटी के रूप में छब्बीस उनतालीस, छब्बीस सौ, छब्बीस हजार उनतालीस करोड़ रुपए और राज्य जीएसटी के रूप में करीबन तैंतीस हजार तीन सौ छियानवे करोड़ रुपए एकत्रित किए गए हैं। ठीक है, याद रखिएगा कि अक्टूबर माह के दौरान जो है, जो केंद्रीय जीएसटी के रूप में अगर बात करेंगे और राज्य जीएसटी की बात करेंगे तो करीबन छब्बीस हजार उनतालीस सौ करोड़ रुपए जो है इस बार आया है और बाकी रूप में बात करेंगे तो तैंतीस हजार तीन सौ छियानवे करोड़ रुपए एकत्रित करा गए। एकत्रित जीएसटी के लिए करीबन eighty one double seven eight crore रुपए जो है एकत्रित किए गए। इसमें आयात पर जो है सैंतीस हजार दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए शामिल है। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि किस पर कितना करा गया और किस पर कितना करा गया, ये एक इंपॉर्टेंट बन जाता है। ठीक है ना, तो एक एकीकृत जो जीएसटी के लिए जो है करीबन इक्यासी हजार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए जो है एकत्रित किए गए हैं। इसमें आयात पर जो पूछा गया, आयात पर जो आया है वो सैंतीस हजार दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए है। अब अक्टूबर के दौरान एकत्रित किया गया दस हजार पाँच सौ पाँच करोड़ रुपए का उपकर रिकॉर्ड में दूसरा सबसे बड़ा है ये। ठीक है, याद रहेगा कि अक्टूबर के दौरान जो एकत्रित किया गया दस हजार पाँच सौ पाँच करोड़ रुपए का जो उपकर है ना, उपकर, वो रिकॉर्ड का दूसरा सबसे बड़ा है। इस माल के आयात पर एकत्रित किया गया आठ सौ पच्चीस करोड़ रुपए शामिल है। क्लियर है? तो कुल मिलाकर यह है कि देश के अंदर जितने भी व्यापारी हैं, जितने भी लोग हैं जो जीएसटी जैसा कार्य करते हैं, उन्होंने अपना समय पर और अच्छे ढंग से जो है जीएसटी भरा है। क्लियर है? पिछले कुछ महीने से जीएसटी संग्रह के रुझान की बात करते हैं। पिछले आठ महीने से GST Collection करीब एक पॉइंट चालीस लाख करोड़ रुपए रहा है। पिछले आठ महीने की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। पिछले आठ महीने से जो GST Collection है वो करीबन वन पॉइंट चालीस लाख करोड़ रुपए रहा है। इनमें से दो महीनों में जीएसटी ने डेढ़ लाख करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करा है, ठीक है। दो महीने कौन से? एक है अप्रैल दो हज़ार बाईस वाला, जिसमें जीएसटी संग्रह लगभग वन पॉइंट सिक्सटी एट लाख करोड़ रुपए के रिकॉर्ड पर पहुंच गया था, और इस साल सितंबर में जीएसटी संग्रह एक सौ अड़तालीस लाख करोड़ रुपए तक जो है पहुंच गया था, और इसी महीने के दौरान आठ पॉइंट तीन करोड़ रुपए ईवी ई वे बिल सर्जित किया गया, और यह अप्रैल महीने के दौरान सर्जित जो है सात पॉइंट सात करोड़ रुपए ईवी बिल से अधिक है, ठीक है, याद रखिएगा। तो करीबन आठ महीने से हमको ये देखने को मिल रहा था कि GST Collection जो था वो करीब वन पॉइंट चालीस लाख करोड़ रुपए रहा था। इनमें से दो महीने ऐसे थे जिसमें जीएसटी काफी था, जैसे डेढ़ लाख के करीब अगर बात करो, डेढ़ लाख करोड़ रुपए का आंकड़ा पार किया। फिर अप्रैल दो हज़ार बाईस में जीएसटी संग्रह फिर बढ़ गया, फिर वो वन पॉइंट सिक्सटी एट हो गया, ये करोड़ रुपए हो गया, है ना। और इसी साल सितंबर में अगर बात करेंगे तो वन पॉइंट फोर्टी एट लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गया था, और अभी की बात करेंगे तो वन पॉइंट फिफ्टी टू पहुंच चुका है। तो काफ़ी अच्छा है। इसमें जो है इस महीने के वाले दौरान जो है इस महीने जो है इसमें एट पॉइंट थ्री करोड़ ईवी बिल भी जो है सजित किया गया है, मिलाया गया है, ठीक है ना। तो आपको ये भी जो है याद रखना है कि किसका डाटा कितना है, किसका डाटा कितना है। क्लियर है? एक छोटी काफ़ी इंफॉर्मेशन थी, आपको जीएसटी के बारे में बताना था कि हमारा जो है जीएसटी कितना हुआ है इस बार का और पिछले बाकी महीनों का क्या रहा है, ठीक है। तो I hope आप इस छोटे से टॉपिक को अच्छे से जान गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो आपको फटाफट से जो है वीडियो को लाइक कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो है चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और शेयर करिएगा गाइस, ताकि ये वीडियो और भी लोगों पर पहुंच सके और वो इस जीएसटी संग्रह जो GST Collection इस बार हुआ है उसको जान सके कितना हुआ है, क्या हुआ है, ठीक है। अगर आपको लगा हो कि मैंने कुछ नहीं बताया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि जीएसटी कब से लागू हुआ था ये आपको बताना है, साथ में इसकी फुल फॉर्म बतानी है और जीएसटी कब से लागू हुआ था और ये आपको बताना है, ठीक है। तो आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में या फिर हमें टेलीग्राम पर भी इसका आंसर कर सकते हैं कि सर ये इसका आंसर था, ठीक है। अगर आज की आपने कोई भी वीडियो नहीं देखी हो, जैसे सुबह की आपकी वोकेबलरी होती है, अगर वो नहीं देखी हो तो उसे जरूर देख लीजिएगा। दो बजे वाला टॉपिक ना देखा हो तो उसे भी देख लीजिएगा, आपको पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर अच्छे से कर ही देना है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और जब तक के लिए thank you for watching guys. और कोई भी अगर टॉपिक छूट जाता है तो जरूर देखा करो। सैटरडे आपको जो है मैंने डॉलर और रुपए में क्यों गिरता है, डॉलर क्यों बनता है, रुपया क्यों गिरता है, इसके ऊपर वीडियो कराई थी, अगर नहीं देखे तो जरूर देखिए। Thank you for watching guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।